Hello my dear student, I am Firdaus Khanam from PCCP Division Resonance Kota and from Chemistry Department. तो जो हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर चल रहा है यहाँ पर जनरल केमिस्ट्री, जिसके अंदर आप अभी तक बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, जैसे कि एटम्स क्या होते हैं, ठीक है, इनके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जो आपके बोर ने बताया कि किसी भी एटम्स के अंदर जो है उसके जो एनर्जी शेल्स हैं उसके अंदर आप टू एन स्क्वायर के फॉर्मूले से ये पता लगा सकते हैं कि किसी भी एक एनर्जी शेल के अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपने देखा उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वो चीज़ होती है जिससे आप ये पता लगाते हैं कि एनर्जी शेल्स जो हैं एक एटम्स के, उसमें first, second, third, fourth and infinite तक वो होते हैं, उनमें आप किस तरह से जो है इलेक्ट्रॉन्स को फिल करेंगे। पहले सबसे लोवेस्ट एनर्जी शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन फिल किया जाता है, देन उसके बाद हम इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी में इलेक्ट्रॉन को फिल करते हैं। और यही जो हमारा कॉन्सेप्ट है या सीक्वेंस जो इलेक्ट्रॉन को फिल करने की है वो क्या कहलाता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बाद आपने मास नंबर निकालना सीखा था, देन फिर आपने वैलेंस शेल क्या होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, आउटरमोस्ट शेल्स क्या होते हैं एंड वैलेंसीज क्या होती है, ये आपने पता लगाया, ठीक। इसके बाद आज जो हम बहुत ही, अ, न्यू और इंटरेस्टिंग सा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि एक जो एटम है वो इन्वायरमेंट के अंदर किस तरह से उसका एग्जिस्टेंस होता है। मीन्स कुछ नोबल गैसेस से आप इंट्रोड्यूस हो चुके हैं जब आपने एटॉमिक नंबर पढ़ा, आपने वन से लेकर ट्वेंटी तक के एटम्स के बारे में जाना, उसमें से कुछ ऐसी, अ, गैसेस थी जिनका आउटरमोस्ट शेल कंप्लीट था। दैट्स मीन्स आपने ऑक्टेट रूल वहाँ पे देखा था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को फिल करते हुए, और आपने ये देखा, देखा था कि जो नोबल गैसेस होती हैं वो ऑलवेज ऑक्टेट रूल को फॉलो करती हैं एक्सेप्ट ऑफ हीलियम को, जो कि क्या करती है, डुबलेट को फॉलो करती है, ठीक है। और उन्हीं डुबलेट और ऑक्टेट के बेसिस पर हमने देखा कि हीलियम जो है वो किसी से भी बॉन्ड नहीं बना रही थी, ठीक। उसी तरह से हमें आज इस टॉपिक के अंदर देखना है कि सबसे स्टेबल जो गैसेस है, इनर्ट गैसेस, वो क्यों इतनी स्टेबल्स होती हैं और अदर जो एलिमेंट्स हैं, अदर जो एटम्स हैं, उनको अपने आप को स्टेबल बनाने के लिए आखिर क्या करना होगा। तो यही टॉपिक हमारा कहलाता है एग्जिस्टेंस ऑफ एटम, या हम इसको बोलेंगे how to exist a atom. How exist an atom, और मैं इसको लिख सकती हूँ existence Existence of an atom, ठीक है। तो बच्चों हमने देखा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अंदर हमने कहा जैसे ही आपने हीलियम, अ, की बात की थी, आर्गन की और नियॉन की बात की थी, तो आपने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बच्चों इस तरह से लिखा था। जैसे ये हमारा होता है नियॉन, और नियॉन का सिंबल आपको पता है एन ई होता है। एटॉमिक नंबर को हम लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है। और ये एटॉमिक नंबर हमें किसके इक्वल होता है, एटॉमिक नंबर को डिनोट कर रहा था हमने जेड से। एटॉमिक नंबर इक्वल होता है किसके, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के। एंड हमें पता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होते हैं वो किसके इक्वल था बच्चों, ये इक्वल था नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के, ठीक है। तो दैट्स मीन्स यहाँ पर जो हमारा एटॉमिक नंबर है Z, इसको देख करके मैं पता कर सकती हूँ कि Z, अ, जो नियॉन है हमारा उसके पास 10 जो है वो प्रोटॉन्स होंगे और 10 ही बच्चों उसके पास क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो ये 10 इलेक्ट्रॉन्स मुझे पता चल चुका है। अब मुझे करना क्या है, इन 10 इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना है किसके अंदर, एनर्जी शेल्स के अंदर। तो वो क्या होगा उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो देखते हैं, मेरे पास यहाँ पर 4 जो शेल है वो प्रेजेंट है, के एल एम एन। काउंटिंग में अगर मैं इसको लिखूँ तो के होगा 1, एल 2, 3 और एम जो होगा वो हमारा फोर्थ नंबर वाला शेल होगा, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पर के में कितने इलेक्ट्रॉन्स फिल करूँगी, 2, क्योंकि according to rule maximum electron जो के में है वो कितने आ सकते हैं, 2 आ सकते हैं। तो मैंने पूरे के पूरे 2 इलेक्ट्रॉन इसके अंदर फिल कर दिए। देन 10 में से 2 इसके पास फिल हो चुके हैं, रिमेनिंग जो इलेक्ट्रॉन है वो कितने हैं, 8 है। वो 8 इलेक्ट्रॉन कहाँ जा रहे हैं बच्चों, एल के अंदर। और मुझे पता है कि आपको जो रूल सिखाया था तब आपने देखा था कि टू एन स्क्वायर से जब हमने, अ, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स की क्वांटिटी निकाली थी किसके लिए, एल के लिए, तो हमको कितनी मिली थी, 8 मिली थी। मीन्स एल जो है वह हमारे पास पूरी तरह से फिल हो चुका है। और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते समय आपको बताया गया था कि जिसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन जाता है बच्चों वो कौन सा शेल होता है, वैलेंस शेल कहलाता है। तो इसका वैलेंस शेल कौन सा है, एल, यानी कि सेकंड नंबर का। इसके अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 8, और वैलेंसी कितनी होगी, 0। क्यों होगी वैलेंसी, क्योंकि आपको सिखाया था कि अगर कोई शेल है, अगर वो हाफ फील्ड से ज़्यादा फील्ड है, हाफ फील्ड किसके अकॉर्डिंग, ऑक्टेट रूल के according, that means valence shell के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, 8 इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। बिकॉज नियॉन की तरह, आर्गन की तरह और जितने भी अदर जो इनर्ट गैसेज हैं वो अपना ऑक्टेट कंप्लीट करके रखती हैं और उन्हीं के बेसिस पे हमने ऑक्टेट रूल को दिया था, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर ऑक्टेट यानी कि एट, एट का हाफ फिल होता है फोर, और फोर से ज़्यादा अगर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो उसकी वैलेंसी निकालने का फॉर्मूला हमने दिया था कि हम उसको क्या करेंगे, एट में से माइनस करेंगे। सपोज करो अगर यहाँ सेवन होता तो मैं एट में से सेवन माइनस करती तो वैलेंसी निकल कर आती वन, ठीक है। उसी तरह से मुझे नियॉन की वैलेंसी अगर निकालनी है तो मैं क्या करूँगी, इसको माइनस करूँगी एट में से, तो eight minus eight equal to zero. और वैलेंसी क्या बताती है बच्चों, वैलेंसी हमको ये बताती है कि उसको, अ, कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए और कितने इलेक्ट्रॉन उसके पास कम है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें इसकी वैलेंसी क्या हो गई, ज़ीरो हो गई। दैट्स मीन्स इसको किसी भी चीज़ की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। और हमें जब किसी भी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं होती तो हम क्या कहलाते हैं, स्टेबल कहलाते हैं, है ना। तो जो हमारी नियॉन है वो कैसी है बच्चों, स्टेबल है। अब सभी उसी चीज़ को कॉपी करते हैं जो हमारी सोसाइटी में या हमारे आसपास के इन्वायरमेंट में सबसे ज़्यादा स्टेबल हो, सबसे ज़्यादा फेमस हो, है ना। तो उसी तरह से जो एटम्स की जो कैटेगरीज हैं, जो एलिमेंट्स हैं, उनमें सबसे ज़्यादा फेमस अगर कोई है तो कौन है, इनर्ट गैसेस। क्यों है बच्चों? क्योंकि वो पूरी तरह से स्टेबल है, उन्हें किसी के साथ बॉन्ड बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसलिए नियॉन को, आर्गन को, हीलियम को किसी के साथ कोई बॉन्ड बनाना नहीं पड़ता, बिकॉज उनके ऑक्टेट कंप्लीट होते हैं। और हाउ टू एक्सिस्टेंस हमको यही बताता है कि नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन जैसी जो जितनी भी हमारे इनर्ट गैसेस हैं, इन्हीं की तरह सभी को बिहेव करना है। और इसी बिहेवियर को पूरा करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए हमारे जो अदर जो एलिमेंट्स हैं उनको क्या करना पड़ेगा, किसी के पास इलेक्ट्रॉन कम है और किसी के पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, तो लेन देन करके उनको अपने आप को बैलेंस करना होगा और अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करना होगा। तो ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए ही वो उनका एक्सिस्टेंस जो है किसको बनाए रखने के लिए कर रहे हैं, वो अपने एक्सिस्टेंस को बनाए रखने के लिए वो अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करेंगे, अदरवाइज वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। बिकॉज सर्वाइव कौन करेगा, जिस, जिसके पास ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग आठ इलेक्ट्रॉन होंगे उनके वैलेंस शेल के अंदर, ठीक है। तो अब बात आती है अपने एक्सिस्टेंस को बनाए रखने के लिए। तो इस एक्सिस्टेंस को बनाए रखने का एक ही तरीका है कि हम एक दूसरे की हेल्प करें, जैसे कि हम सोसाइटी में करते हैं वैसे ही ये एलिमेंट भी क्या करेंगे बच्चों, कुछ इलेक्ट्रॉन दे देंगे अपने और कुछ इलेक्ट्रॉन अपने ले लेंगे, और इस लेन देन के थ्रू ही ये अपने एक्सिस्टेंस को बचाएंगे, ठीक है। तो मीन्स यहाँ पर एक तरीका तो अपने एक्सिस्टेंस को बनाने का ये हो गया कि वो अपने कैटायंस या एनायंस में चेंज हो जाए, मतलब कुछ इलेक्ट्रॉन दे दें और कुछ उनमें से इलेक्ट्रॉन ले लें, ठीक है। या फिर वो क्या कर दे, मॉलिक्यूल्स की फॉर्म में जो है प्रेजेंट रहे। मॉलिक्यूल्स आपने देखा होगा ना, सी ओ टू है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ये कभी भी O single O single N नहीं होती। ओ टू यानी कि oxygen gas, N two that's mean nitrogen gas, तो किस में कन्वर्ट हो गई, मॉलिक्यूल्स में। तो एक्सिस्टेंस को बनाए रखने के जो मेथड हैं वो दो मेथड हमारे पास आ गए। तो फर्स्ट कैसे बना रख सकता है वो, फर्स्ट जो क्या है, बाय forming ions and second वो अपने एक्सिस्टेंस को कैसे बनाएगा बच्चों? बाय फॉर्मिंग मॉलिक्यूल्स। ठीक है, अब सबसे पहले बात करेंगे अपन यहाँ पे फर्स्ट वाले की। तो एक्सिस्टेंस को, एटम के एक्सिस्टेंस को बनाए के, बनाने के यहाँ पर हमको दो मेथड सामने आ गए। फर्स्ट मेथड क्या होगा? फॉर्मेशन ऑफ आयंस का, और दूसरा क्या होगा? बाय फॉर्मेशन ऑफ मॉलिक्यूल्स। ठीक है, तो अब सबसे पहले आयंस होते क्या हैं, ये कैसे फॉर्म होंगे, हम इसके बारे में जानेंगे। तो आयंस क्या होता है बच्चों, सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं। आयंस जो है बेसिकली आपने कई बार देखा होगा कुछ एलिमेंट्स के ऊपर कभी किसी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज लगा हुआ होता है, किसी के ऊपर नेगेटिव चार्ज लगा होता है। ठीक है, अब वो जो चार्ज स्पीसीज है वही क्या कहलाते हैं बच्चों? आयंस कहलाते हैं। तो हम इसकी डेफिनेशन लिख सकते हैं बच्चों, देखो the charge, the charged particles, the charge particles from, formed by an atom on gain or loss one and two, one and two या वन एंड मोर कर देते हैं, वन एंड मोर इलेक्ट्रॉन्स। <clears throat> सबसे बड़ी बात आपको यहाँ क्या ध्यान रखनी है कि यहीं पर कहीं भी कोई भी रोल जो है यहाँ पर प्रोटॉन प्ले नहीं कर रहे। क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि प्रोटॉन कहाँ पर सिचुएटेड होते हैं बच्चों? सेंटर के अंदर, सेंटर यानी कि न्यूक्लियस के अंदर, और वो प्रोटॉन कभी भी न्यूक्लियस को, एटम के न्यूक्लियस को छोड़ करके नहीं जाएँगे। कौन मूव करेगा? ओनली इलेक्ट्रॉन्स। तो आयंस का फॉर्मेशन हो रहा है, वहां पर भी किसका पार्टिसिपेंट्स है? इलेक्ट्रॉन्स का। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपने लिखा, यहाँ पर भी प्रोटॉन ने कुछ भी नहीं किया है, सारा जो भी सीक्वेंस हम यहाँ पर इसकी, अ, जो लिख रहे हैं वो किसके बारे में लिख रहे हैं? इलेक्ट्रॉन्स के बारे में। सिर्फ प्रोटॉन ने हमको यहाँ पे क्या हेल्प की थी? प्रोटॉन ने हमको ये बताया था कि जितने प्रोटॉन्स, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर? एक एटम के अंदर। ठीक है, तो ये काम किया था प्रोटॉन ने और हमें एटॉमिक नंबर बताया था। इसके अलावा जो भी आप कर रहे हो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन या वैलेंसी का पता लगाना, हाँ, या फिर आयंस का पता लगाना, इन सब में सारा जो कंट्रीब्यूशन है वो किसका है बच्चों? इलेक्ट्रॉन्स का है। तो आयंस देखो किससे बन रहे हैं बच्चों? जब हम इलेक्ट्रॉन्स को या तो गेन कर लें या लॉस कर लें तो हमको किसका फॉर्मेशन होता है? आयंस का। और आयंस जो है वो टू टाइप्स के होते हैं, कैसे होते हैं? टू टाइप्स के। फर्स्ट, एक जो है हमारा पॉजिटिव आयन होता है, पॉजिटिव आयन, और दूसरा होता है बच्चों नेगेटिव आयन। पॉजिटिव जो आयन है उसको क्या कहते हैं हम? केटायन भी कहते हैं, और जो नेगेटिव आयन है उसको कहते हैं एनायन। ठीक है, तो जो पॉजिटिव आयन है वो केटायन भी कहलाता है और नेगेटिव आयन जो है एनायन कहलाता है। एनायन, वन सेकेंड मैं इसकी स्पेलिंग ठीक कर देती हूँ। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एनायन। ठीक, अब कैटायन कब बनेगा और एनायन कब बनेगा देखते हैं। ठीक, हमने जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल लिया किसका, सोडियम का। अब सोडियम का जो है सिंबल Na होता है, और स्टार्ट नाम तो आप सोडियम बोल रहे हो लेकिन सिंबल Na आपने लिखा। इसका भी रीज़न आपको प्रीवियस लेक्चर में बता दिया गया था कि कुछ जो एलिमेंट्स होते हैं उनके नेम जो होते हैं लैटिन नेम और जो नॉर्मल नेम्स हम जिसको यूज़ करते हैं वो एक दूसरे से डिफर होते हैं। तो हमें वहाँ पर चूज़ किसको करना होता है, उनके लैटिन लैंग्वेज में दिए गए नेम्स को। ठीक है, और लैटिन लैंग्वेज के अंदर सोडियम का जो है नेम क्या होता है, नेट्रियम, इसलिए हमने इसका सिंबल क्या लिया, Na। ठीक है, और Na जो है इसका इलेक्ट, जो Z है यानी कि एटॉमिक नंबर है वो कितना होता है बच्चों, 11। 11 एटॉमिक नंबर है, दैट्स मीन्स इसके पास इलेक्ट्रॉन्स भी कितने होंगे, 11 होंगे। तो हम इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को लिख करके देखते हैं कितना होगा, 2, 8 और 1। ठीक है, यानी कि इसका वैलेंस शेल जो है वो कौन सा है बच्चों, के एल एम यानी कि एम वाला। ठीक है, अब इसकी वैलेंसी कितनी होगी, अगर वैलेंसी पता नहीं होगी तो हम ये नहीं बता सकते कि उस एलिमेंट को इलेक्ट्रॉन्स जो हैं, सबसे पहले तो वैलेंस शेल पता होना चाहिए, वैलेंस शेल के अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन पता होना चाहिए, और वो जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो बताएगा कि इसको इलेक्ट्रॉन देना है या फिर लेना है। इसके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो कितने हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी लिख लेते हैं, वी इक्वल टू 1। अब आप देखिए ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग हाफ फिल्ड जो होगा वो कितने पर होगा, हाफ फिल्ड डैश में जस्ट हाफ भरा हुआ, वो कितना होगा बच्चों, 4 इलेक्ट्रॉन वाला। लेकिन हाफ फिल्ड से अगर कम इलेक्ट्रॉन्स हैं इनके पास तो इसको क्या करना होता है बच्चों, डोनेट कर देना होता है। क्यों? क्योंकि आप देखो एक ही इलेक्ट्रॉन है और ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग 8 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करने के लिए इसे 7 मोर इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत है।
और सेवन मोर इलेक्ट्रॉन्स इसको इजीली कोई भी डोनेट करने वाला नहीं है। इससे अच्छा ये क्या कर देगा, अपना एक इलेक्ट्रॉन ऐसे एलिमेंट को दे देगा जिसके पास सेवन इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी प्रेजेंट है और वो उसके दिए गए एक इलेक्ट्रॉन को लेकर के अपने ऑक्टेट को इजीली कंप्लीट कर लेगा। इससे होगा क्या बच्चों, जब इसका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला जाएगा तो इसका वैलेंस शेल कौन बन जाएगा, एल, जिसके पास कितने इलेक्ट्रॉन से एट, और एट इलेक्ट्रॉन्स ही चाहिए थे इसको किसके लिए, अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए। लेकिन इसको अनस्टेबल कौन बना रहा था, एम शेल के अंदर प्रेजेंट वैलेंस इलेक्ट्रॉन, जिसको ये डोनेट कर देगा। और डोनेट कब कर सकते हैं हम, जब हमारे पास ऑक्टेट रूल से अकॉर्डिंग ऑक्टेट का हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉन से कम इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास हो, यानी कि सीधी सीधी लैंग्वेज में ऑक्टेट का हाफ होता है चार, मीन्स चार से कम इलेक्ट्रॉन अगर हमारे पास प्रेजेंट होंगे तो वो क्या कर देगा, अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देगा। और इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, कितने इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है बच्चों, वन, तो वन इसकी क्या हो जाएगी, वैलेंसी। यानी कि जब हमारे पास चार से कम इलेक्ट्रॉन होते हैं तो वैलेंसी जो है डायरेक्टली किसके इक्वल हो जाती है बच्चों, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के, ठीक है। तो फोर से कम इलेक्ट्रॉन थे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे यानी कि वन, तो वन के डायरेक्टली इक्वल हो जाएगी वैलेंसी, है ना, तो वन की वन, ठीक है। अब हम जब बात करते हैं जैसे कि क्लोरीन की, ठीक है, <coughs> सॉरी, क्लोरीन इसके पास होता है सेवनटीन, इसका जो है, अ, एटॉमिक नंबर है, इसके अकॉर्डिंग इसमें सेवनटीन ही इलेक्ट्रॉन होंगे, इसको हम फिल कर देते हैं टू, एट और सेवन, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पे इसके पास सेवन इलेक्ट्रॉन है, यानी कि हाफ फिल्ड, यानी कि चार से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो आपको बताया बच्चों इसको क्या करना है, ऑक्टेट रूल कंप्लीट करना है। ऑक्टेट रूल के अकॉर्डिंग सीधा सीधे आप देखें, यानी कि आठ तक पहुंचने में कितने और इलेक्ट्रॉन इसको चाहिए, तो इसके पास सेवन ऑलरेडी है और वहाँ तक पहुँचने में इसको कितना इलेक्ट्रॉन और चाहिए, वन। तो अगर ये सेवन इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट कर देगा तो बहुत बड़ा बेवकूफ़ होगा ना, क्योंकि सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन कहीं से ले लेगा तो ऑक्टेट रूल कंप्लीट हो जाएगा। तो ये वही करेगा। और लेना है तो हमें ये पता लगाना होगा कि कितनी कमी है, और किसी चीज़ की कमी को आप कैसे पता लगाते हो, किसी में से माइनस करके, सब्सट्रैक्ट करके। मीन्स अब यहाँ पे वैलेंसी कैसे निकालेंगे बच्चों अपन, फोर से ज़्यादा भरा हुआ जब वैलेंस शेल होता है तो आप वैलेंसी को अपन आठ में से माइनस करके निकालते हैं, ठीक है। तो पहले से सबसे पहले हम लिख देते हैं वैलेंस शेल, और वैलेंस शेल कौन सा है बच्चों, वैलेंस शेल हो गया इसका भी सीधा एम, वैलेंस इलेक्ट्रॉन है इसके पास बच्चों सेवन। अब यहाँ पे वैलेंसी डायरेक्टली वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बराबर नहीं होगी, क्यों नहीं होगी, because ये हाफ फील्ड से ज़्यादा भरा हुआ है, है ना, हाफ फील्ड से ज़्यादा भरा हुआ है, इसलिए वैलेंसी को अपन माइनस करके निकालेंगे। Eight minus seven equal to one. देखो कितना बड़ा डिफरेंस है, दोनों की ही वैलेंसी वन है, बट यहाँ पर वैलेंसी डायरेक्टली वैलेंस इलेक्ट्रॉन के इक्वल है। क्यों इक्वल है? बिकॉज ये हाफ से कम भरा हुआ था, इसको इलेक्ट्रॉन सात चाहिए थे, पॉसिबल नहीं है, इसलिए इसे डायरेक्टली ही अपनी एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दिया और वैलेंसी डायरेक्टली इसके इक्वल हो गई। जबकि यहाँ पर हम देखें आठ के काफ़ी नियरेस्ट था, एक इलेक्ट्रॉन की कमी थी, तो जितनी इसको कमी थी वही इसकी क्या होगी, वैलेंसी, है ना। कैसे निकाला हमने, एट में से सेवन को माइनस करके। अब ये जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा बच्चों तो होगा क्या, देखो पहले क्या था, नंबर ऑफ प्रोटॉन इक्वल थे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के, तो मीन्स इसके पास से इलेवन प्रोटॉन तो इलेवन ही इलेक्ट्रॉन थे। आपको पता है प्रोटॉन होता है पॉजिटिवली चार्ज और इलेक्ट्रॉन होता है नेगेटिवली चार्ज, ठीक है, तो दोनों ही चार्ज पूरी तरह से बैलेंस थे, ठीक है। लेकिन अब प्रोटॉन तो इलेवन के इलेवन ही रहेंगे क्योंकि प्रोटॉन कभी भी न्यूक्लियस को छोड़ के नहीं जाने वाले। इलेक्ट्रॉन्स कम हो गया, कितना कम हो गया बच्चों, वन, इलेवन की जगह कितना रह गया, टेन। तो अब कौन सा चार्ज बढ़ चुका है, पॉजिटिव चार्ज बढ़ चुका है इन द सेंस अब इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज कम हो गया इसलिए ये बढ़ गया, इसमें कोई नया कुछ ऐड नहीं हुआ ना प्रोटॉन में, लेकिन इलेक्ट्रॉन की कमी की वजह से पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा इसके ऊपर हावी होता हुआ दिखाई देगा, मीन्स पॉजिटिव चार्ज हमें बढ़ता हुआ दिख रहा है, है ना, किसकी कमी की वजह से, इलेक्ट्रॉन की। तो पॉजिटिव नेगेटिव की जगह पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया है, इसलिए ओवरऑल जो चार्ज है हमारे पास वो कितना रहेगा, पॉजिटिव। तो ये बन जाएगा केटायन, यानी कि Na प्लस आयन, ठीक है। और यहाँ हम देखें सेम प्रोटॉन किसके इक्वल होते हैं, इलेक्ट्रॉन के। सेवनटीन ही प्रोटॉन थे तो सेवनटीन ही इलेक्ट्रॉन थे। अब प्रोटॉन तो वो के वही हैं, लेकिन सेवनटीन में एक इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया है, ये हो गया एटीन। तो अब इलेक्ट्रॉन के बढ़ने की वजह से यहाँ पे कौन सा चार्ज बढ़ गया है बच्चों, नेगेटिव चार्ज। इसलिए ओवरऑल जो क्लोरीन है उसके ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। तो चार्ज आने के बाद ये जो पॉजिटिव आयन है इसका नाम तो सोडियम ही रहेगा, इसका नाम के पीछे क्या लग जाएगा, आईडीई, यानी कि क्लोरीन से अभी चेंज हो जाएगा किसमें, क्लोराइड के अंदर। अब हम इसको क्लोरीन नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे इसको, क्लोराइड बोलेंगे। तो इस तरह आयंस का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। अब ये जो आयंस हैं वो पहले से ज़्यादा क्या है बच्चों, स्टेबल है, ठीक है, क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया और अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया, एक कंप्लीट ऑक्टेट में चेंज हो गया। इसने एक लेकर के अपने आप को ऑक्टेट में कंप्लीट कर लिया और किसकी तरह बन गया ये, इनर्ट गैस की तरह, ऑर्गन जो होती है, है ना, उसकी तरह नियरेस्ट अपने जो इनर्ट गैस है उसकी तरह इनको बिहेव करना था। तो इसकी जो नियरेस्ट इनर्ट गैस थी वो कौन है, ऑर्गन। तो सेम ये उसी के जैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में चेंज हो गया। मैं लिख के बताती हूँ ऑर्गन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, <coughs> सॉरी टू एट और एट, एटीन उसका क्या है, एटॉमिक नंबर है, यानी कि एटीन इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो आर्गन का क्या है, टू एट और एट। अब क्लोराइड जो आयन है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी क्या हो चुका है, पहले तो क्लोरीन का ये था, अब इसका हो चुका है टू एट और एट। तो ये अपने नियरेस्ट इनर्ट गैस की तरह बिहेव करने लगा, मीन्स स्टेबल हो गया। सोडियम का देखिए अगर अपन हम सोडियम आयन का पहले तो क्या था टू एट वन, अब क्या हो गया बच्चों इसका टू और एट, और टू एट सेम किसका होता है बच्चों, मैंने भी आपको लिख करके दिखाया था नियोन का। तो सोडियम के नियरेस्ट जो इनर्ट गैस थी वो कौन थी, नियोन, और क्लोरीन की नियरेस्ट इनर्ट गैस कौन थी, आर्गन, ठीक है। उसके जैसे ही सेम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में ही कन्वर्ट हो गए हैं। तो इस तरह से जो है सबसे पहला मेथड अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रखने का वो क्या होगा एटम्स का, कि वो किस में कन्वर्ट हो जाए, आयंस में, और आयंस में कन्वर्ट होकर के वो अपने नियरेस्ट इनर्ट गैस की तरह बिहेव करने लगे, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा कि फर्स्ट जो, इस तरह से हमने देखा कि एटम जो है किस तरह से अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रख सकते हैं। तो फर्स्ट मेथड क्या था बच्चों, आयंस के फॉर्मेशन के थ्रू, ठीक है। और आयंस कैसे होते हैं, केटायन यानी कि पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन क्या कहलाएंगे हमारे, एनायन। अब इसने इसको दिया, इसने लिया, तो इनके बीच में बॉन्डिंग हुई और किसका फॉर्मेशन कर लेंगे बच्चों, ये NaCl का। मैं यहाँ लिख देती हूँ किसका फॉर्मेशन किया इन्होंने, NaCl का फॉर्मेशन किया है, है ना। अब ये बन गया NaCl, ठीक है। NaCl जिसको आप बोलते हैं सोडियम क्लोराइड। आने वाली जो नेक्स्ट क्लासेस है हमारी उसके अंदर हम देखेंगे किस तरह से जो है केमिकल फॉर्मूलाज बनते हैं, है ना। तो ये केमिकल फॉर्मूला बनाने की आपको पूरे मेथड्स उसमें सिखाए जाएंगे। तो यहाँ पे बन गया सोडियम क्लोराइड। अब बच्चों छोटा सा आपको आगे एक टेबल दी गई है जिसमें आपको ये लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रोपॉजिटिव रेडिकल्स, इलेक्ट्रोनेगेटिव रेडिकल्स। तो मैं उस रेडिकल्स टर्म को आपको समझाने के लिए यहाँ पर इसको लिख रही हूँ, बिकॉज केटायन और एनायंस का फॉर्मेशन कब हुआ, जब एक एटम या एलिमेंट, जो एक एटम था उसने अपने इलेक्ट्रॉन्स को गेन और लॉस किया, तो चार्ज स्पीसीज जो बनी वो आयंस थी, ठीक है। लेकिन रेडिकल्स क्या होते हैं, वो भी चार्ज स्पीसीज ही होती है, लेकिन रेडिकल और आयंस में एक बहुत छोटा सा माइनर सा डिफरेंस है। वो क्या है कि ये जो NaCl है आपका सोडियम क्लोराइड, जब आप इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करते हो पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस के बीच में, तो जो उसका पॉजिटिव पार्ट होगा वो पॉजिटिव रेडिकल कहलाएगा और जो नेगेटिव पार्ट होगा वो नेगेटिव रेडिकल। दैट्स मीन्स जब आप एक कंपाउंड की बात करते हैं और उस कंपाउंड के अंदर आप पॉजिटिव और नेगेटिव स्पीसीज के बारे में अगर बताते हैं तो वो बच्चों क्या कहलाएंगे, हमारे रेडिकल्स कहलाएंगे। लेकिन आप उसको आयन, आ, जो आयन है वो भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा पॉजिटिव रेडिकल कौन बन गया बच्चों, Na plus, और ये Cl जो है हमारे पास क्या बन गया, नेगेटिव रेडिकल, ठीक है। तो ये रेडिकल्स हो गए। दैट्स में से कंपाउंड के अंदर अगर हम पॉजिटिव और नेगेटिव स्पीसीज को अगर वहाँ पर डिफाइन कर रहे हैं, बता रहे हैं, तो वो हमारा क्या होगा, रेडिकल्स होगा। और जब हम बता रहे हैं कि एक एटम किस तरह से अपने एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा और डोनेट करके जिस स्पीसीज में वो चेंज होगा, जिस चार्ज स्पीसीज में वो चेंज होगा, वो क्या कहलाएगा बच्चों, आयंस। बहुत सिंपल है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि जब एक एटम से अपने इलेक्ट्रॉन को जब वो डोनेट कर रहा है या गेन कर रहा है, तो जो चार्ज उसके ऊपर आ रहा है वो चार्ज पार्टिकल जब वो उस चार्ज पार्टिकल में जब वो चेंज हो गया है, वो कौन है बच्चों, आयंस है। और जब ये लेन देन करके कंपाउंड बन चुके हैं, कंपाउंड बनने के बाद जब हम इस कंपाउंड में बताएंगे कि इसमें से कौन पॉजिटिव है कौन नेगेटिव है, तो वो जो पॉजिटिव पार्ट होगा वो पॉजिटिव रेडिकल कहलाएगा और जो नेगेटिव पार्ट होगा वो क्या कहलाएगा बच्चों, नेगेटिव रेडिकल, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये इलेक्ट्रो पॉजिटिव रेडिकल है और ये है हमारा, ये तो हो गया इलेक्ट्रो पॉजिटिव रेडिकल और ये हो गया इलेक्ट्रो नेगेटिव रेडिकल, ठीक है। अब हम देखते हैं आगे, फर्स्ट हमारा क्लियर, फर्स्ट जो है कि किस तरह से एक एटम अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रखेगा आयंस के फॉर्मेशन के थ्रू, वो हमने पढ़ लिया। अब देखते हैं हम बाय फॉर्मिंग ऑफ मॉलिक्यूल्स। मैं एक बार आपको एक छोटी सी टेबल में ये भी बता देती हूँ कि कौन सो, कौन, कितने टाइप्स के, अ, इलेक्ट्रोपॉजिटिव रेडिकल्स होते हैं, कितने टाइप के, अ, जो इलेक्ट्रोनेगेटिव रेडिकल्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको उसमें बहुत सारी टर्म्स दिखाई देगी, मोनो, इलेक्ट्रोपॉजिटिव आयन, है ना, बाय, ट्राई, इस तरह से। ये हमारे आने वाली क्लासेस में भी हम उसको एक बार फिर से पढ़ेंगे जब हम, अ, फॉर्मूले का फॉर्मेशन करेंगे, केमिकल फॉर्मूले का। लेकिन एक बार मैं पहले ही आपको लिखवा देती हूँ ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना आए, ठीक। तो हम सबसे पहले बात करेंगे किसकी, सबसे पहले मैं लिख रही हूँ मोनोवैलेंट इलेक्ट्रोपॉजिटिव रेडिकल, फिर है डाइवैलेंट इलेक्ट्रोपॉजिटिव रेडिकल। मैं पूरा नाम ना लिख करके शॉर्ट में लिख रही हूँ क्योंकि हमारे पास स्पेस में सारा का सारा एक साथ में आ जाए, ठीक है। तो मोनो, मोनो के बाद जो डैश हो रहा है उसका मतलब क्या बच्चों, mono electrovalent positive radical, di electrovalent positive radical, फिर ट्राई इलेक्ट्रोवेलेंट पॉजिटिव रेडिकल और फिर होगा टेट्रा इलेक्ट्रोवैलेंट पॉजिटिव रेडिकल, ठीक है ना। अब मोनो का मतलब क्या है बच्चों, वैलेंट मीन्स जिनके ऊपर क्या होगा, वैलेंसीज होगी। कैसे वैलेंसीज होगी ये बताएगा कि कितना चार्ज है, है ना। जितना चार्ज होगा वो यहाँ पर आपको शो होगा। अगर उसके ऊपर चार्ज कितना है बच्चों, वन, तो ये क्या होगा हमारे पास, प्लस वन। अब प्लस वन है तो वन को लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, एन ए प्लस, इसके ऊपर प्लस का साइन है, दैट्स मीन्स मोनो, मोनो यानी कि वन, वन चार्ज वन वैलेंसी है इसकी, इसने एक इलेक्ट्रॉन जो है अपना डोनेट कर दिया। फिर कौन होगा बच्चों हमारे पास, के प्लस। के प्लस का क्या मतलब है कि इसने अपना कितने इलेक्ट्रॉन दिया, इसने भी एक ही इलेक्ट्रॉन डोनेट किया, यानी कि ये सोडियम आयन है, ये पोटेशियम आयन है। फिर हमारे पास होगा एच प्लस, ये कौन सा होगा बच्चों, हाइड्रोनियम आयन होगा, ठीक है। एक होता है हमारे पास सी यू प्लस, यानी कि कॉपर का आयन है। और आप मैं, अब मैं आपको बताना चाहती हूँ, आपने वेरिएबल जो वैलेंसी है उसमें पढ़ा था कि जो कुछ एलिमेंट्स है वो एक साथ एक से ज़्यादा वैलेंसी को शो कर सकते हैं। जैसे कि सोडियम सिर्फ प्लस वन की फॉर्म में, मतलब उसकी वैलेंसी वन है, वो हमेशा वन ही रहेगी। पॉजिटिव आयन है ये, लेकिन कैसा, प्लस वन वैलेंसी शो करने वाला, ये प्लस टू वैलेंसी शो नहीं करेगा क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। लेकिन कुछ एलिमेंट होते हैं जो वेरिएबल वैलेंसी शो करते हैं, उनमें से एक कौन है, कॉपर है, और बाकी का मैं इंट्रोड्यूस कराने वाली हूँ डाइवेलेंस, डाइवेलेंट के अंदर। तो ये जो छोटी वैलेंसी होती है बच्चों, इसके पीछे हम लगाते हैं ओ यू एस, जैसे कि आप सीख चुके हैं, दैट्स मीन्स ये हो जाएगा क्यूप्रस, है ना। फिर जब इसकी बड़ी वैलेंसीज आएगी, दैट्स मीन्स बड़ी मतलब एक इलेक्ट्रॉन और ज़्यादा डोनेट कर देगा, तो सी यू प्लस टू में कन्वर्ट हो गया, तो वो क्या कहलाएगा बच्चों, क्यूप्रिक कहलाएगा, ठीक है। तो ये बन जाएगी इसकी बड़ी वैलेंसी। तो जित जो बड़ी वैलेंसीज होती है उसके पीछे आई सी लगा देते हैं एक। मैं ये सारी की सारी टेबल फिर से आपके सामने ड्रॉ करूँगी जब हम केमिकल फॉर्मूला का फॉर्मेशन करना सीखेंगे कि किस तरह से एक पॉजिटिव और नेगेटिव आयन मिलकर के केमिकल फॉर्मूला जनरेट करते हैं, है ना। वहाँ पर भी हम इस टेबल को लिखेंगे और बहुत बड़ी ब्रॉड फॉर्म में लिखेंगे। यहाँ हम इसका क्या सीख रहे हैं बच्चों, इंट्रोडक्शन सीख रहे हैं। क्यों सीख रहे हैं, ताकि आपको पता चले मोनो का मतलब क्या होता है, डाई ट्राई और टेट्रा का मतलब क्या होता है, और आप इसको देखते ही कैसे पहचान लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास मोनोवैलेंट इलेक्ट्रोपॉजिटिव आयंस हो गए। फिर हम डाईवैलेंट इलेक्ट्रोपॉजिटिव रेडिकल्स की बात करें तो जैसे आपके पास है सी ए प्लस टू यानी कि कैल्शियम आयन, फिर है M G plus two that means magnesium ion हो गया, फिर आता है यहाँ पर सी यू प्लस टू यानी कि क्यूप्रिक आयन, और फिर आता है यहाँ पर एफ ई प्लस टू यानी कि फेरस। तो आयरन की छोटी जो वैलेंसी है बच्चों वो कौन सी होती है, एफ ई प्लस टू वाली। फिर हम ट्राई के अंदर चलते हैं, एफ ई की बड़ी वैलेंसी होती है एफ ई प्लस थ्री, ये बन जाएगा फेरिक। ये था क्यूप्रस और ये क्या हो गया हमारा फेरिक, ठीक है। उसी तरह से थ्री वैलेंसी शो करने वाला हमारे पास है क्रोमियम, है ना, और स्ट्रोंशियम।
ये सब मेटल्स हैं बच्चों, और ज़्यादातर आप ये देखोगे कि जो भी इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है वो सारी स्पीसीज, सारे एलिमेंट्स कौन से हैं, मेटेलिक। मीन्स जो मेटल्स होते हैं उनके आउटर मोस्ट शेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो हाफ फिल से कम भरे हुए होते हैं, और इन्हें अपने एक्सेस चेंज को गेन करने के लिए क्या करना पड़ता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करना पड़ता है। तो यहाँ पे देखो डोनेट कर रहे हैं, दैट्स मीन्स किस में चेंज हो गए, ये पॉजिटिव रेडिकल्स के अंदर चेंज हो गए, है ना। अब हम देखते हैं टेट्रा वैलेंसी जो शो करेगा वो हमारी मेटल है कौन सी, स्टैनिक। इसका सिंबल होता है S N, S N plus four. Stannic, stannous भी होता है, स्टेनस कहाँ होता है बच्चों, जो प्लस टू वैलेंसी शो करेगा। यहाँ पे मैं बता देती हूँ अलग से, S N plus two that means stannous, और ये हमारा प्लस फोर उसके कंपेरिजन में बड़ी वैलेंसी है, इसलिए हमने इसके पीछे लगाएंगे एक, और ये क्या बन जाएगा, स्टेनिक। अब बात करते हैं किसकी, इलेक्ट्रोवेलेंट नेगेटिव आयंस या रेडिकल्स की, ठीक है। तो ये है हमारे पास अब इलेक्ट्रोवेलेंट नेगेटिव रेडिकल्स और आयंस, ठीक है। यहाँ पर भी सेम बच्चों टेट्रा वैलेंसी तक आपको जो है नेगेटिव आयंस दिखाई देंगे। यहाँ पर भी मैक्सिमम वैलेंसी कितनी देखी है आपने, टेट्रा वैलेंसी, दैट्स मीन्स कितने इलेक्ट्रॉन उसने गेन किए हैं या फिर लॉस किए हैं। तो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन इसने लॉस कर दिए थे, फोर, डोनेट कर दिए थे, है ना। अब सेम वही हम क्या करेंगे, मोनो इलेक्ट्रोवेलेंट नेगेटिव आयन, फिर डाई इलेक्ट्रोवेलेंट नेगेटिव आयन, फिर बारी आएगी किसकी, ट्राई इलेक्ट्रोवेलेंट नेगेटिव आयन की एंड टेट्रा वैलेंट इलेक्ट्रोनेगेटिव आयन। तो मोनो मीन्स ऐसे आयन जो क्या कर सकते हैं बच्चों, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन डोनेट, अ, गेन करेंगे, है ना। तो गेन करेंगे दैट्स मीन्स नेगेटिव आयन तभी बनते हैं ना जब हम इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं। तो ये देखो सबसे पहले है, अब ये क्लोरीन नहीं है, माइनस चार्ज लग गया तो क्या हो जाएगा बच्चों, क्लोराइड। तो ये क्लोराइड आयन, फिर ब्रोमाइड ब्रोमाइड आयन, आयोडाइड, और एक आप इस तरह से लिखते हो एच एस ओ फोर। तो जब भी ये एच होता है इसके लिए क्या टर्म यूज करते हैं हम, बाय, बाय वर्ड यूज करेंगे, बाय सल्फेट, ठीक है। उसी तरह से अब हम डाई की तरफ आगे बढ़ते हैं, तो डाई में हमारा होगा एस माइनस टू यानी कि सल्फाइड, ठीक है, फिर हम देखते हैं और O minus two oxide, O two minus two यानी कि peroxide, C R two O seven minus two. यहाँ आप सोचोगे मैम इस जगह हम एग्जाम्पल्स क्यों लिख रही हैं, क्योंकि मुझे सिर्फ आपको अभी क्या बताना है बच्चों कि मोनोवैलेंस वाले मोनोवैलेंट नेगेटिव आयन कैसे होंगे, मोनो का मतलब क्या होगा, डाई का मतलब क्या होगा। डाई मतलब जिसके ऊपर आपको दो वैलेंसी दिखाई देगी, दो चार्ज दिखाई देगा। पॉजिटिव में भी अगर प्लस टू है तो वो भी डाई होगा, नेगेटिव में अगर नेगेटिव साइन के साथ माइनस टू है that means वो नेगेटिव वाली वैलेंसी होगी, जिसको आप क्या बोलोगे, डाईवैलेंट, है ना। Tri that means positive sign के साथ अगर तीन वैलेंसी दिखाई दे रही है और नेगेटिव साइन के साथ तीन वैलेंसी दिखाई दे रही है तो बच्चों क्या कहलाएगा, ट्राईवेलेंट कहलाएगा। अब वो पॉजिटिव हो सकता है और नेगेटिव हो सकता है। तो मेरा पर्पस अभी आपको क्या सिखाना है, किस तरह से वैलेंसीज को आप देख के बता सकते हो कि मोनो होगी, ट्राई होगी, डाई होगी या टेट्रा होगी, ठीक है। जब हम केमिकल फॉर्मूला बनाएंगे, फिर से रिपीट कर रही हूँ, जब हम केमिकल फॉर्मूला बनाएंगे वहाँ पर हम इसका ब्रीफली पूरी टेबल बना करके एक एक रेडिकल के साथ केमिकल का फॉर्मूला को बनाना सीखेंगे। पॉजिटिव के साथ नेगेटिव और नेगेटिव के साथ पॉजिटिव आयन को बनाएंगे, ठीक है। अब देखो ट्राई में यहाँ पर हमारे पास है एन माइनस थ्री यानी कि नाइट्राइड, पी माइनस थ्री यानी कि phosphite, phosphide, P O three minus three यानी कि फॉस्फाइट, और ये P O four minus three यानी कि फॉस्फेट। तो ये तो हो गया बच्चों फॉस्फेट, ये है फॉस्फाइट और ये है फॉस्फाइट यानी कि I D E, ये I T E है और ये ए टी ई है, ठीक है। और ये नाइट्राइट, ये ट्राई वाली हो गई। देखो तीन वैलेंसी दिखाई दे रही है, नेगेटिव में है, सेम वही तीन वैलेंसी यहाँ थी लेकिन कैसे में है, पॉजिटिव में, ठीक। टेट्रा की यहाँ पर हम बात करें तो ये है हमारे पास सी ओ फोर माइनस, ये क्या है बच्चों, कार्बाइड, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इंट्रोडक्शन किसका, इलेक्ट्रोवैलेंट पॉजिटिव आयंस का और इलेक्ट्रोवैलेंट नेगेटिव आयंस का, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा कि जो एक्सिस्टेंस ऑफ एटम है उसमें फर्स्ट जो था कि एटम अपने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करके या गेन करके अपने एक्सिस्टेंस को बचा करके रख सकता है। दूसरा मेथड है उसके एक्सिस्टेंस को बचाए रखने का, वो क्या था बच्चों, बाय फॉर्मिंग मॉलिक्यूल्स। अब मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स जो होते हैं बच्चों उसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं हम।
Molecules are electrically neutral group of two or more atoms, atoms chemically bonded together by mean attractive forces. ठीक है, तो मॉलिक्यूल्स जो होते हैं ना बच्चों, मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल्स होते हैं। और ये क्या बनते हैं? उनके बीच के अट्रैक्शन फोर्सेस की वजह से, है ना, किसका फॉर्मेशन होता है? मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन होता है। जैसे कि मैं बात करती हूँ यहाँ पर, मॉलिक्यूल्स जो है वो टू टाइप्स के होते हैं, मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट और molecules of compound. Molecules two types के हैं, टाइप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स। फर्स्ट होता है मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स, सेकंड होता है हमारे पास मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड। अब दोनों में क्या डिफरेंस है देखते हैं। Molecules of element that means ऐसा मॉलिक्यूल जिसके अंदर दोनों सिमिलर टाइप के एटम्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा बच्चों? मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट कहलाएगा। Molecules of compound that means जिसके अंदर दो या दो से ज़्यादा डिफरेंट टाइप्स के एलिमेंट्स या कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं, वो क्या कहलाएंगे? मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ हमारे पास है O2, O three, O two को हम बोलते हैं ऑक्सीजन गैस। ये जो है अपने एग्जिस्टेंस को बचाए रखने के लिए क्या करेगी, खुद के ही दूसरे एटम्स के साथ बॉन्डेड हो जाएगी। यहाँ पर आप जब हायर क्लासेस में जाएंगे तो आप पढ़ेंगे कि एटम्स एटम्स के बीच में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है। जब आपने यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस के बारे में पढ़ा तो जब एक पॉजिटिव आयन नेगेटिव आयन के साथ बॉन्ड बनाता है तो वो आयनिक बॉन्ड कहलाता है, ठीक है। लेकिन सेम चार्ज वाले जब एटम्स होते हैं बच्चों, जब वो एक दूसरे के साथ बॉन्ड बनाते हैं तो कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। जैसे कि हमने एग्जाम यहाँ पर मॉलिक्यूल्स की डेफिनेशन के अंदर लिखा कि वो क्या करेंगे, अट्रैक्टिव फोर्स के थ्रू एक दूसरे के साथ बॉन्डेड हो जाएंगे और किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, एक न्यूट्रल स्पीसीज के अंदर। तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन है, मैंने आपको बताया था ऑक्सीजन के ऊपर माइनस टू चार्ज होता है, तो दूसरी ऑक्सीजन के ऊपर भी सेम यही चार्ज होगा, है ना। अब दोनों ऑक्सीजन एक दूसरे के साथ माइनस टू, that means इन्हें दो इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है, तो ये दो इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के साथ शेयरिंग करके अपने आप को ऑक्टेट के अंदर कन्वर्ट कर देती हैं। मीन्स ये है हमारे पास एक ऑक्सीजन जिसके पास सिक्स इलेक्ट्रॉन थे। अब इन्हें क्या करना था, दूसरे वाले ऑक्सीजन के पास भी सिक्स इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इनको चाहिए कितने बच्चों, एट। किसके लिए, ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए। तो अपने ये दो इलेक्ट्रॉन दूसरे वाले ऑक्सीजन के साथ ये शेयर कर लेगा और ये वाला ऑक्सीजन भी दूसरे वाले ऑक्सीजन के साथ अपने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेगा और इस तरह से कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। जब सेम चार्जेस होते हैं तो उनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स होते हैं बच्चों, वो कोवेलेंट फोर्स कहलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ऑक्सीजन के पास वन, टू, फोर, सिक्स और दो इसके एट इलेक्ट्रॉन हो गई। सेम इसके पास भी टू, फोर, सिक्स और एट, एट इलेक्ट्रॉन हो गए। तो इस तरह से इन्होंने मिलकर के एक मॉलिक्यूल बनाया जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीजन गैस, और इसके थ्रू ये क्या कर सकता है, एनवायरनमेंट के अंदर एग्जिस्ट कर सकता है। तो फर्स्ट मेथड तो क्या था, इलेक्ट्रॉन का लेन देन यानी कि आयंस के फॉर्मेशन के थ्रू। दूसरा होता है खुद ही के साथ बॉन्ड बना करके मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट में कन्वर्ट हो जाना। अब इसके ऊपर वहाँ पर चार्ज माइनस टू दिखाई दे रहा है आपको, लेकिन पूरी ऑक्सीजन के ऊपर अब यहाँ पे कौन सा चार्ज होगा बच्चों, जीरो। क्यों जीरो चार्ज होगा? बिकॉज इन्होंने कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट नहीं किया है, बस इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग की है, है ना। जैसे कि आपके पास एक एक ब्लैंकेट है, ठीक है, उस ब्लैंकेट को आपको आपके फ्रेंड्स के साथ और खुद के साथ इस तरह से शेयर करना है कि दोनों के पास वो हाफ हाफ हो, ठीक। हाफ ऑफ दैट मीन्स आधा आप ढके हुए हो और आधा दूसरे को भी उसने कवर किया हो। तो क्या करेंगे आप, दोनों बैठ जाएंगे और ब्लैंकेट को इक्वली जो है ओढ़ लेंगे ताकि आपका फ्रेंड भी पूरी तरह से ढका रहे और आप भी। तो ये जो प्रोसेस है वो कहलाता है शेयरिंग प्रोसेस। वही प्रोसेस यहाँ पर ऑक्सीजन ने अप्लाई किया है। तो अब ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, दैट मीन्स कोई चार्ज नहीं है। सेम ऑक्सी यहाँ पर ये ऑक्सीजन है और ये ओ थ्री जो है वो क्या कहलाएगा बच्चों, ओजोन, ठीक। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर होता है कौन, नाइट्रोजन, यानी कि एन टू।
ये हो गया नाइट्रोजन। तो इस तरह से बच्चों आप देखोगे मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट के अंदर जितने भी एटम्स हैं वो सब सेम है। अब बात करते हैं मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड। इसका फॉर्मेशन जब होता है जब एक मॉलिक्यूल के अंदर अलग-अलग डिफरेंट टाइप्स के एलिमेंट्स प्रेजेंट होंगे। For the examples C O two, H two O, C C L four, H two S O four. अब मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड के अंदर दोनों ही तरह की कंपाउंड्स हो सकते हैं, वो आयनिक भी हो सकते हैं और कोवेलेंट बॉन्ड से बॉन्डेड भी हो सकते हैं। That's means यहाँ पर एन ए सी एल को भी हम इंक्लूड करेंगे, जो आयनिक बॉन्ड से बॉन्डेड था, मीन्स इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग, अ, शेयरिंग ना करके लॉस और गेन के थ्रू जो बना था, है ना। तो मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड के अंदर दोनों ही तरह की स्पीसीज यहाँ पर होंगी और दोनों ही एलिमेंट क्या होंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं मॉलिक्यूल का जो फॉर्मेशन है वो दो तरीके से हो रहा है, मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट के थ्रू, अ, की फॉर्म में और दूसरा हो रहा है मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड की फॉर्म में, ठीक। तो ये हमारा एग्जिस्टेंस था जिसमें हमने देखा कि एक जो एटम है वो किस तरह से एग्जिस्टेंस को अपने बचाए रखेगा, एक तो आयंस की फॉर्म में और दूसरा मॉलिक्यूल्स बनाकर। अब हम देखते हैं कि एटॉमिसिटी होती क्या है, ठीक। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है बच्चों, एटॉमिसिटी। नेक्स्ट है एटॉमिसिटी। तो एटॉमिसिटी का मतलब होता है number of atoms present in an molecule of elements and compounds. तो बच्चों जितने भी हमारे मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स बने हैं और मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स बने, उनके अंदर टोटल नंबर ऑफ एटम्स जितने भी होंगे उनको अगर हम काउंट करेंगे तो वो क्या कहलाएगी, उसकी एटॉमिसिटी। जैसे कि हमने यहाँ पे लिया है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के अंदर कितने एटम है बच्चों, दो, ओ टू, that means एक ऑक्सीजन फिर दूसरी ऑक्सीजन, तो कितने आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर, दो एटम्स दिखाई दे रहे हैं। तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी हो गई, इसकी एटॉमिसिटी हो गई बच्चों दो।
ओजोन कितने एटम से बच्चों? थ्री। तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी हो गई? थ्री। हम जैसे यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं एच टू ओ, तो दो एटम्स तो किसके हैं बच्चों? हाइड्रोजन के, और एक एटम किसका है? ऑक्सीजन का। तो टोटल एटॉमिसिटी कितनी हो गई? थ्री। फिर हम बात करते हैं सी सी एल फोर की। एक एटम तो कौन दिखाई दे रहा है यहाँ पे? कार्बन, और चार कौन है? क्लोराइड आयन, ठीक है। तो एटॉमिसिटी कितनी हो गई बच्चों? फाइव। ऐसे हम बात करते हैं एच सी एल की, एक एच है और दूसरा सी एल है, तो एक एटम हाइड्रोजन का है और दूसरा कितना है? सी एल का। तो एटॉमिसिटी कितनी हो गई बच्चों? दो। तो एटॉमिसिटी का सिंपल फॉर्मूला, मतलब सिंपल जो वे है, आप कैसे याद रखोगे? जितने आपको उनके कंपाउंड्स के फॉर्मूले में दिखाई दे रहे हैं उन सबको काउंट कर लो। यहाँ पे दो लिखा हुआ था, एटॉमिसिटी दो है, तीन लिखा हुआ है, एटॉमिसिटी तीन है। यहाँ पे हाइड्रोजन के नीचे दो लिखा हुआ है, दैट मीन्स इसके दो एटम है तो इसकी एटॉमिसिटी दो। पूरा ये पूरा मॉलिक्यूल ऑफ वाटर है, कंपाउंड का मॉलिक्यूल है, इसलिए ऑक्सीजन को भी ऐड करना होगा, तो इसके दो और इसके नीचे कुछ नहीं लिखा हुआ, दैट मीन्स वन, तो टोटल कितना हो गया बच्चों? थ्री। इसके नीचे कुछ नहीं था, मीन्स कार्बन कितना है? वन है, और क्लोराइड के नीचे फोर है, तो फोर प्लस वन हो गया फाइव। हाइड्रोजन के नीचे वन, क्लोराइड के नीचे वन, तो दोनों one one plus equal to two. तो ये हो गई हमारी एटॉमिसिटी। तो सिंपल है, एटॉमिसिटी में हम क-, को कैसे पता लगाना है बच्चों? उनके एटम्स को गिन करके, जितने एटम्स होंगे उनको गिन लो, वो क्या बता देंगे उसकी एटॉमिसिटी को। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, जिसके अंदर आपने देखा कि एटम का एग्जिस्टेंस कैसे बन, बना रहता है एनवायरनमेंट के अंदर, और क्यों बनाना होता है उनको, क्योंकि ऑक्टेट कंप्लीट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। किसी तरह बिहेव करना होता है ऑक्टेट कंप्लीट करके अपने नियरेस्ट इनर्ट गैस के समान, है ना। फिर हमने देखा कि, अ, मॉलिक्यूल्स कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है। मॉलिक्यूल्स हमने क्यों देखे, क्योंकि ये भी दूसरा वे-, अ, मेथड था अपने एटम्स का अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रखने का, है ना। फिर हमने देखा इलेक्ट्रोवैलेंट जो, अ, पॉलिसीज थी उसके बेसिस पर दो तरह की कैटेगरी हमारे सामने आई थी, इलेक्ट्रोवैलेंट पॉजिटिव आयन की और इलेक्ट्रोवैलेंट नेगेटिव आयंस की। फिर हमने उनके कुछ एग्जांपल्स यहाँ देखे, मोनो, डाई, ट्राई, ट्राई और टेट्रा वाले। फिर हमने यहाँ पर देखा कि एटॉमिसिटी क्या होती है, तो एटॉमिसिटी में आपने नंबर ऑफ एटम्स को काउंट करना था। तो इस तरह हमने इस लेक्चर के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ों को सीखा है। फिर जो आने वाला जो हमारा लेक्चर है उसके अंदर हम सीखेंगे कि किस तरह से केमिकल जो फॉर्मूला होता है उसका फॉर्मेशन हम करते हैं, आयंस किस तरह से केमिकल फॉर्मूला बनाते हैं। तो हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। Till then thank you so much.